22 अप्रैल को वसुंधरा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस दिन के मौके पर nagpur मेट्रो के सीताबर्डी इंटरचेंज में सात सौ अड़सठ वर्ग फीट की भव्य रंगोली बनाई गई है। संस्कार भारती द्वारा बनाई गई यह रंगोली पर्यावरण सुरक्षा का संदेश देती है।
इस रंगोली को बनाने में संस्कार भारती के 15 कलाकारों ने 4 घंटे तक लगातार काम किया। यहाँ आदर्श वाक्य पर्यावरण की रक्षा दुनिया की सुरक्षा इसे रेखांकित किया गया है। इस रंगोली को बनाने में कलाकारों को 250 किलो रंग की जरूरत पड़ी। मेट्रो के यात्री 25 अप्रैल तक इस रंगोली को देख सकते हैं। हर साल 22 अप्रैल को वसुंधरा दिवस के रूप में मनाया जाता है। इस अवसर पर पर्यावरण संरक्षण के प्रति जागरूकता पैदा करने का प्रयास किया जाता है। इस दिन को पहली बार 22 अप्रैल 1970 को मनाया गया था और तब से हर साल पूरी दुनिया में इस दिन विभिन्न कार्यक्रमों का आयोजन किया जाता है। संस्कार भारती की ओर से गजानन रानडे के साथ दीपाली हरदास, राधा कावड़े, सुप्रिया देशमुख, हर्षल कावरे, श्रीकांत बंगाले, पूजा बोड़खे, सुमित ढोरे और अन्य कलाकारों ने ये रंगोली बड़े परिश्रम के साथ बनाई है, जो कि अब आकर्षण का केंद्र बन गई है। INBCN NEWS के लिए राजकुमार मोहड़ के साथ माहिन पठान की रिपोर्ट।